सो गाइस चलिए समझते हैं gram staining के बारे में। Gram staining डेवलप किया गया बाई हैंस क्रिश्चियन। इन्होंने इससे डिफ्रेंशिएट किया कि कौन सा ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है और कौन सा ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है। ठीक है, इन्होंने देखा कि जो सेल वॉल होती है उसे नॉर्मल डाई से हम स्टेन नहीं कर सकते हैं, इसी वजह से सेल वॉल को हम क्रिस्टल वायलेट और जेनाइटियन वायलेट से स्टेन करते हैं। स्टेन होने के बाद सेल वॉल का कलर ब्लू और वायलेट कलर का हो जाता है। उसके बाद हम 0.5% आयोडीन सोल्यूशन का यूज़ करते हैं ताकि उस सेल वॉल पे जो कलर किया गया है वो फिक्स हो जाए, उसका कलर पक्का हो जाए। ठीक है, उसके बाद उसे डीस्टेन करते हैं। डीस्टेन मतलब कलर फिर से उतारते हैं, जिसके लिए हम यूज़ करते हैं 95% इथाइल अल्कोहल और एसीटोन का। इसकी वजह से जिसका कलर रह जाता है मतलब रिटेन रहता है उसे ग्राम पॉजिटिव, और जिसका कलर निकल जाता है उसे ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया बोलते हैं।